आप आप दोस्तों सवागर आप सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज कि इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि क्येसे आप जो हे स्क्रीन फ्लीकरिंग प्रॉब्लिम सॉल्व कर सकते हैं या पर दोस्तों आपने कई बार नोटिस क्या होगा आपके device में कभी कभार इस तरु protective और दूर करते दोस्टों उसमें आपको 121 फ्रिकल करते अगर सोप्यर के वज़्जे से कुछ भी problem हो रहा हैं कि बशники दोस्तों इस क्रीओ करते अब दोस्तों यहाँ पर सफर यह नहीं अगर हाड़वेर में issue है तब भी screen flicker करते है ठीक है डिस्प्ले में problem है या फिर आपका display क्रेक हुआ है तो उस संब पर दोस्तों आपको screen flicker करते हुए नजर आ जाएगा तो दोस्तों screen flicker करने का reasons यही कुछ यहाँ पर जाने को मिल जाते है ठीक है तो अगर आपके screen भी flicker करें तो आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें मैं आपको solutions बताऊंगा जो कि आपको follow करना है उसके बाद दोस्तों देखेगा आपका जो problem में किस तरीके से fix हो जाते है ठीक है अगर software के related कोई भी issue है तो definitely दोस्तों यहाँ पर problem solve हो जाएगा लेकिन दोस्तों हरूर के वज़े से कुछ problem हुआ है screen क्रेक के वज़े से हुआ है तो उसके लिए दोस्तों आपको अलग से problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके मेंसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन फ्लीकर यहाँ पर अगर कर रहे हैं तो उसको कैसे मोबाइल को सबसे पहले चेक करके देखे कि उसमें कितना इस नोट चाव झांक करें मौबाइल कर पर जाए चाली है ख्याली कर सकती है मोबाइल का उनको डिलेट करने उन्यूसस अप्लेकेशन बहुतफिकेशन चान करने हैं guid dir कि कोई भी अनौन ब्रोजर से आपने इंस्टॉल किया हुआ अप्लिकेशन तो उन चीजों को डिलेट कर दें ठीक है तो इस तरीके से आपको सबसे पहला सोलिशन फोलो करना है एडलीस 40 परसंट तो 30 परसंट आपका स्टोरेच इस पेस खाली होना चाहिए ठीक है उसके अप्लिकेशन होगा अच्छा रहेगा उसको अपडेट करके आप यूज कर सकते तो अपडेट वर्जन का अप्लिकेशन वगरा यूज कीजिए सारे साथ दोस्तों आपके जो मोबाइल सोफेर है वो भी अपडेट होना चाहिए ठीक है मोबाइल सोफेर में जाएए और प्रॉब्लेम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो स्क्रीन फ्लिकर का प्रॉब्लेम दोस्तों कुछ इस तरीके से आप सॉल्फ कर सकते हैं अगर सोफेर के रिलेटेट कुछ भी इश्व है अगर सोफेर अपडेट करने के बाद फिक्स हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों, यहां पे आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है, स्रोल डाउन करना है, जेनरेल मिनेश्मेन पर जाके reset option select करने और इसकी बार factory data result कर देना है, ठीक है? factory data reset करने के बार दोस्तों, चेक करके देखेँ, आपका screen flicker इस्ओ fix हो जाएगा by any chance अगर आपको problem आते हैं तो दोस्तों वह यहां पर basically hardware का issue हो सकते हैं ठीक है screen crack है या फिर कोई भी hardware के related में अगर problem आ जाते हैं कोई भी short circuit mirror boat में या फिर किसी भी तरह के issue हो सकते hardware के related तो उसके वज़़े से issue होते हैं तो आपको क्या करना है कोई भी service center पर जाना है अगर फोन अभी warranty पर फ्री में भी आपका problem fix हो जाएगा अगर warranty कटा मुझ चुका है तो आपको यहां पर जाकि किसी भी technician के पास या फिर service center पर जाकि वे आप problem को solve कर सकते हैं ठीक है क्योंकि दोस्तों यहां पर software से अगर काम नहीं बना तो आपको hardware fix करना पड़ेगा यह problem को ठीक है तो यह सारे चाहिए आप follow कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर पर दोस्तों मैंने software के related solution दिया है अगर कुछ भी problem software के वाज़स से हो रहा है तो आपको क्या करना है अगर hardware के वज़से हो रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो बसने होगा थैंक्स वो राचिंग